Pakistan से हिंदू युवती के धर्म परिवर्तन का एक और मामला सामने आया है। युवती को उसकी शादी के मंडप से अपहरण कर उसे इस्लाम कबूल कराया गया और फिर एक मुस्लिम युवक से उसकी शादी कराई गई। पंजाब कांग्रेस ने केंद्र सरकार से Pakistan के खिलाफ सख्त कदम उठाते हुए अल्पसंख्यकों की सुरक्षा पुख्ता करने की अपील की।
Pakistan में अल्पसंख्यकों पर हो रहे अत्याचार का मामला रुकने का नाम नहीं ले रहा और इमरान सरकार है कि दुनिया भर में कश्मीर का राग अलाप रही है। दिन बदल रहे हैं, तारीख बदल रही है, लेकिन Pakistan में कुछ नहीं बदल रहा तो वो है अल्पसंख्यकों पर अत्याचार। ताजा मामला कराची के मटियारी जिले के हाला शहर का है, जहां हिंदू युवती के धर्म परिवर्तन और जबरन शादी का एक और मामला सामने आया। आरोप है कि चौबीस वर्षीय भारती बाई की सिंध प्रांत के हाला शहर में एक हिंदू युवक से शादी होने वाली थी, लेकिन पहले ही कुछ अज्ञात हमलावरों ने समारोह स्थल पर पहुंच युवती को किडनैप कर लिया। युवती भारती बाई के परिजनों के मुताबिक बेटी का विवाह समारोह चल रहा था, तभी शाहरुख गुल के नाम का अपहरणकर्ता पुलिस अधिकारियों और कई अन्य लोगों के साथ आया और दिन के उजाले में बेटी को ले गया। आरोप है कि अगवा करने के बाद में भारती बाई को इस्लाम धर्म में परिवर्तन करवाया गया और फिर उसका निकाह करा दिया गया।
मुझे लगता है कि अब समय आ गया है कि भारत सरकार को बिल्कुल कड़वे तेवर दिखाने होंगे, वहाँ पे मिनोरिटी की हिफाजत करनी होगी और उनके साथ हमें खड़े होना होगा। मैं समझता हूँ कि Pakistan जो कर रहा है वो देश के लोगों के अंदर घबराहट है कि Pakistan के अंदर उनके लोग जो वहाँ रह रहे हैं वो सुरक्षित नहीं हैं।
पाकिस्तानी मीडिया में भी ये खबर सुर्खियों में है। हालांकि अब तक पुलिस इस मामले में जांच कर रही है। Bureau report, Zee Media.